हेलो दोस्तों मैं हूँ राकेश कपूर और आप देख रहे हैं जुडिशल कॉंपटेशन टाइम्स की लाइफ सेशन्स भारतिये नियाय सहीता 2023 इसके कॉंटेक्स में यूट्यूब पर भहुत सारे वीडियोज आ रही हैं जो अलग-अलग अपनी-अपनी बाते बोल रहे हैं लेकिन फिर भी कोई confusion eliminate हो नहीं रहा, confusion तभी eliminate होगा जब हम इस एट को detail में word-to-word study करेंगे, तो इसलिए हमें काम करते हैं बिना देरी किये, इसके सभी sections को detail में study करेंगे word-to-word, सभी illustrations को देखेंगे कहां का, क्या के changes हुए, explanations को भी देखेंगे क्या के changes हुए, section में अंदर content में क्या-क्या words बदल गए, क्या को definition बदल गया है, वो सारी चीज़े हम study करेंगे, लेकिन इससे पहले हम आगे proceed करें, वो सभी लोग जो judiciary की त्यारी कर रहे हैं, और मेरी online coaching classroom को join कानडा चाहते हैं, so मेरी website judicialcompetitiontypes.in पर visit करके, classrooms के लिए unroll कर सकते हैं, और जिन लोगों न मेरा Instagram और YouTube चैनल पर subscribe नहीं किया है, so वो subscribe करके all notification bell को click कर लिए, ताकि मेरे सब भी वीडियो के notifications आपको मिल जाएं, तो चलो ठीक है, देरी नहीं करते हैं, और जल्दी से दिख लेते हैं, कि हमारे पास आज के इस session में क्या है, जो नए कानून में पास होने वाला है, तो च चटन वर बेसिकली प्रण्दमदरी के बारे में बात करता है, और इस session को ताकि लंबा ना हो, एक ही section को में discuss कर रहा हूँ, ताकि आपको basically पता चल जाए कि ये act apply कहा हो रहा है, इसका क्या नाम है, और ये काम कैसे करेगा, और किस-किस लोगों पर apply और कब से लागू होगा तो section 1 को हम देखेंगे, तो चलिए, तो आप कोई भी act पढ़ लीजिए, उसका जो सबसे पहला section होता है, उसका हमेशा short title होता है, short title, commencement and application, यानि कि हमेशा subsection 1 या section 1 हमेशा indicate करता है, कि ये act का short title क्या है, ये कब commence हो रहा है, और ये कहा कहा अपलाए होगा, तो इसी कुछ च भारतिये न्याय सहिता 2023, अब हमारे आपर पहले जो नाम था, भारतिये दंड सहिता, या Indian Penal Code, अब वो चीज यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर एक ही नाम रखा गया है, भारतिये न्याय सहिता, अब कुछ लोग उसे अलग से कोई और English में नाम देने लगें, तो मैं उसके बारे में कुछ कमेंड नहीं करना चाहता, लेकिन लेजिसलेचर इसका सिर्फ एक ही नाम बता रहा है, भारतिये नाय सहिता 2023, अब सवाल यह उठता है, कि यह कब लागू होगा, अभी तो एक्ट पास नहीं हुआ, लेकिन पूरी पूरी चांसे हैं, कि एक्ट पास ही हो जा ताकि उनको कोई प्रॉब्लम ना है, फ्यूचर में, तो यह एक्ट जब पास होगा, उसके बाद स्ट्रेटल कवर्मेंट एक ओफिशल नॉटिफिकेशन निकाल सकते हैं, जिसमें वो बता देंगे, कि हम इसे कौन से फ्यूचर डेट से अप्लाई कर रहे हैं, इवन साथ लागू ना हो, अगर स्ट्रेटल कोवर्मेंट यह चाहती है कि अलग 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 प्रविजिएंस को अलग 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 देट्स पर लागू किया जाए, एनफोर्स किया जाए, तो इस इस अलसो पॉसिबल, सो क्वाइट इस पॉसिबल, दा कम्प्रीट कोड, कूट ब इनफोर्स फोर्म वन पर्टिकुलर डेट, अगे हैं हमारे पास सब्सेक्शन नुबर 3, सब्सेक्शन नुबर 3 इसकी अप्लिकिबिलिटी के बारे में बात पर रहा है कि यह लागू किन-किन लोगों पर होगा और कैसे कैसे होगा, यहां पर वो कह रहे है, ध्यान से देख अंडर दिस सहिता, यानि कि हर व्यक्ति इस सहिता के तहत पनिशेबल होगा, and not otherwise, for every act or omission contrary to the provisions thereof, यानि कि अगर कोई भी परसन भारतिये न्याय सहिता 2023 में दिये हुए प्रोविजन से contrary कोई भी act या omission अगर करेगा, तो ऐसे परसन को सजा दी जाएगे, और which he shall be guilty within India, तो ऐसे परसन को इंडिया में सजा दी जा सकती है, जो परसन इस पर्टिकुलर लॉग के प्रोविजन को वॉलेट करते हुए कोई भी act करेगा, या कोई भी omission करेगा, ठीक है, इतनी सी बात उन्होंने सबसेक्शन नबर 3 में mention की है, चलिए, नेक्स आते हैं, सबसेक्शन नबर 4 पर, any person liable by any law for time being enforced in India, कोई भी person मान लो, कोई ऐसा कानून जो की इंडिया में लागू हुआ हुआ है, और उस law से वो व्यक्ति bound है, और वो law उसे किसी act के लिए, उसके द्वारा किये वे किसी act के लिए, अगर वो liable कर सकता है, वो law जो की, लेकिन वो law हम हमारी इंडिया में लागू है, और वो किसी person को उसके द्वारा किये वे किसी act के लिए गर liable कर सकता है, to be tried for an offense, commit beyond India, इसका कहने का मतलब यहां पर यह है, कि मान लो, कोई ऐसा कानून हमारी इंडिया में मौजूद हो, जो उस person को, किसी भी person को, चाहिए वो इंडिया हो, को द्वार बोर रहों, अगर कोई ऐसा law हो, जिसमें यह लिखा हो, कि कोई भी person, अगर इंडिया से भार कोई act कर रहा है, और उसका trial इंडिया में चला जा सकता है, उस act के लिए, और उसे responsible held भी किया जा सकता है, उसे label भी किया सकता है, तो क्या होगा, तो ऐसे person को हम कैसे deal करे गे, shall we deal according to the provisions of this सहीता, तो हम उसको इस code के, इस सहीता के provisions के तहत, उसके प्रावदानों के तहत, हम उसको deal करेंगे, for any act committed beyond India, in the same manner as if such act had been committed within India, तो हम उसको ऐसे ही deal करेंगे, उन acts के लिए, जो उसने इंडिया से बाहर किये, जैसे कि उसने वो act इंडिया में ही किये हो, तो मैं दुबारा repeat कर रहा हूँ कि किसी person के दुबारा कोई act इंडिया से बाहर किये गए हो, और हमारे पास को ऐसा कानून है, जो उसका इंडिया में trial चला रहा है, और उसे guilty held भी कर रहा है, तो ऐसे person को हम इस act के तहत, इंडिय जैसे कि उसने वो act इंडिया में ही कमिट किया हूँ, ठीक होगी बात, चलिए आगया थे, आगे हैं अमारे बात सब्सेक्शन पर 5, वो कह रहे हैं, the provisions of this सहिता apply also to any offense committed by, अब हाँ उन्हें उन्हें कैटिगरी बनाई है, ये कैटिगरी पहले भी थी, तो ये कुछ चेंज न और चाहे वो इंडिया से बाहर जाकर कोई भी offense commit करें, वो according to the provisions of this particular सहिता, वो libel माना जाएगा, according to the provisions of this act, वो libel माना जाएगा, ये कि अगर कोई इंडियन है, citizen of इंडिया है, इंडिया में act करें, इंडिया से वहार act करें, उसके ओपर हमारा IPC apply हो रहा है, see this ही बात, दौ कोई भी अगर इंडियन है, वो इंडिया में act करें, जो IPC में punishable हो, इंडिया से बाहर जाके offense commit करें, जो IPC में punishable हो, तो भी वो person punishable माना जाएगा, मान लो, कोई ऐसा act, इंडिया में तो punishable हो, लेकिन foreign में अगर वो बगती रहा है, लेकिन foreign में वो उस act के लिए punishable ना हो, तो अगर वो person कहता है, कि नहीं जी मैं तो उस act के लिए punishable नहीं हूँ, वो तो विदेश में तो कानून में कहीं पर भी punishment provide नहीं की गई है, तो मैंने तो offense वहां पर commit किया था, मैंने कोई offense इंडिया में थोड़ी commit किया, मैंने तो भाहर commit किया, और वहां पर वो punishable है नहीं, अब इसको हटाने के लिए हमें भी हो सारी मश्रक्त करनी पड़ी है, तो भारतिये न्याय सहिता में अगर कोई act punishable इंडिया में है, और चाहिए भी देश में punishable नहीं भी है, तो भी हम उसे इस सहिता के तहत इंडिया में prosecute कर सकते हैं, उस आदमें पर या act आप लागू हो मैं दुबारा बोल रहा हूँ, B clause जो है, वो उन लोगों पर apply हो रहा है, चाहे वो citizen हो, चाहे ना हो, वो कोई भी हो सकता, लेकिन वो person किसी ship पर है, वो किसी aircraft पर है, लेकिन वो इंडिया में registered है, वो aircraft या ship, अब ये aircraft या ship दुनिया में कहीं पर भी हो, registered है इंडिया में, ल कोई भी ऐसा vehicle, चाहे वो ship हो, चाहे वो aircraft हो, अगर वो इंडिया में registered है, तो वो इंडिया टरिटरी मानी जाती है, अब वो इंडिया टरिटरी में वो व्यक्ति मौजूद है, आप कहें, सर वो तो high sea में है, वो तो समुद्र में कहीं दूर है, कहीं और भी देश में, इंडिया, तो इसको इस context में देखिया, तीसरा वो कहते हैं, C clause में, any person in any place without and beyond इंडिया, committing offense targeting का computer resource located in इंडिया, कोई person इंडिया से बाहर रह रहा है, लेकिन वो हमारे किसी computer resource को target कर रहा है, इंडिया में, हो सकता है, चाइना में बैठके कोई hacking कर रहा हो, पाकिस्तान में बै तो अगर कोई व्यक्ति विदेशों में बैठकर हमारी इंडिया को hack कर रहा है, through computer resource, या computer programming को, किसी bank के transition को, या कोई हमारी important government की website को target कर रहा है, किसी person के account को hack कर रहा है, विदेश में बैठके, तो भी वो हमारे IPC से control होगा, और ऐसे माने जाए, उसने offense इंडिया में ही commit किय इसका explanation समझते हैं, यहां पर वो कहते हैं, in this section word offense include every act committed outside India, which if committed in India would be punishable under this center, तो कोई भी act या कोई भी उसने अगर commission किया है, इंडिया से भाहर किया है, तो अगर वो इडिया में commit किया होता, अगर वो punishable होता, तो फिर वो punishable माना जाएगा इंडिया में भी, according to this सहीता, तो हमको basically देखना है कि वो act इंडिया में punishable है या नहीं है, उसने act भाहर किया, नहीं किया, हमें इस बास से मतलब नहीं है, अगर इंडियान है, act punishable है सहीता में, अब वो चाहे विदेश में जाकर करें, चाहे इंडिया में करें, he will be punishable for that, अब देखिए, यहां पर illustration भी थ गिरिफतार, तो उसका trial और उसका conviction murder के लिए हम इंडिया में कहीं पर भी चला सकते हैं, जहां पर उसे गिरिफतार करेंगे, जहां पर वो पाया जाएगा, जहां पर वो agencies के तवारा गिरिफतार होगा, ही में भी found का मतलब यह है, जहां पर वो मिलेगा, कहां मिलेगा, जहा कूट के सामने पेश कर लेगा, जहां खुद से पुलिस के सामने आ जाएगा, पुलिस वाले गिरिफतार कर लेगा, चाहे वो विदेश में भी क्यों न कमिट करके आया हो, हां, तो यहां पर territorial area विदेश का नहीं देखेंगे, इंडिया का ही माना जाएगा, और हमारा IP से उ जो जो नया लौ है यह भारतिया नया सहिता उस पर अपलाए होगा, ठीक है, चलिए, नेक्स देखते हैं, सबसेक्शन नमबर सिक्स, नतिंग इन दिस सहिता शाल अफेक्ट दा प्रोविजन सोफ एनी एक्ट फॉर पनिशिंग म्यूटिनी, डिजर्शन ऑफ ओफिसर्स, सो को प्रोसिक्यूट करने के लिए उनके द्वारक किये वे उफेंस को अगर गवर्ण कर लिए कोई अलड़ी लौ एक्जिस कर रहे हैं, तो उनको हमारा यह सहीता भारतिया नया सहीता कहें पर भी अदरवाइस प्रजुडाइस नहीं करता, उस एफेक्ट नहीं करता, वो पै हमारतिये नया सहीता 2023, chapter 1, section 1 के context में, जो भी changes हो रहे हैं, सबी sections में, उन सब को हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं, word to word, तो कहीं पर भी कुछ छुटेगा नहीं, कुछ चूक नहीं होगी, side by side हमें पता चलता रहेगा कि क्या-क्या तबदीलिया हो रही हैं, उसकी explanations को भी हम YouTube समझ रहे हैं, तो मैं दुबारे से कहूंगा, अगर आपने मेरे YouTube चनल को subscribe नहीं किया है, तो कर लिजे, इसको like, share और comment भी कर दिजे, आपके यह सब inputs मेरे लिए बड़े important है, और मुझे boost करते हैं, आगे की video sections बना आएले के लिए, तो अभी जो next session है, मेरा section 2 के contest में होगा तो उसे miss मत कीजेगा, तो उसको भी आप देख लिजेगा, ताकि sections में क्या-क्या तबदीलिया हुई हैं, और क्या-क्या changes होएं, as per section number 2 वो भी हम देख लेगे, तो that is all for today, thank you so much, जाहेंद, चाहें भारत.